करते हैं। इस क्लास में हम परसेंटेज से रिलेटेड बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे और काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास होने वाली है दोस्तों सभी एग्जाम की दृष्टि से। बीएचयू का आपका एंट्रेंस हो दोस्तों या फिर आपका एस्टेट हो या किसी भी लेवल का आपका एग्जाम होने वाला है, परसेंटेज के अगर आप ये दस क्वेश्चंस करके जाते हैं तो यहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ दस में से आउट ऑफ टेन में से आपके फाइव क्वेश्चंस आपको एज it is इसी थीम्स पर मिलने वाले हैं। मैंने ये दस क्वेश्चंस का काफ़ी अच्छे प्रैक्टिस सेट लिया है यहाँ पर। अगर आपको वीडियोज़ अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। शुरू करते हैं। सात सौ चालीस का पैंतीस परसेंट एक संख्या से चौंतीस अधिक है, इस संख्या का दो बटे पाँच कितना होगा ये बताना है। हमें नहीं पता वो संख्या कितनी है, तो सबसे पहले देखिएगा सात सौ चालीस का पैंतीस परसेंट कितना, पैंतीस परसेंट अगर बात करें तो पैंतीस परसेंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, पैंतीस बटा सौ। एक संख्या से चौंतीस अधिक है, मतलब अब ये जो संख्या आ रही है वो चौंतीस अधिक है, इसका मतलब दोस्तों क्या करना पड़ेगा, इसमें से चौंतीस घटा दो तो अब हमें वो संख्या मिल जाएगी जो संख्या हमें चाहिए। ठीक है, अब इसका भी हमें निकालना है दो बटे पाँच परसेंट। अब इस संख्या को हमने न्यूमेरिकल चीज़ में कन्वर्ट कर लिया, अब इसको सॉल्व करते जाएंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। देखिएगा एक जीरो से तो एक जीरो काट देंगे, पाँच से काटेंगे पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच दूनी दस, ये दो बार कटेगा, दो से ये कटेगा दोस्तों कितनी बार, दो तिया छः, दो सत्ते चौदह, सैंतीस बार। तो यह आया दोस्तों सैंतीस गुणा सात माइनस चौंतीस, फिर इसके साथ में कितना आ जाएगा दो बटे पाँच, कितना आएगा दोस्तों दो बटे पाँच। अब इसको सॉल्व करना है हमें, सात दूनी चौदह तीन, ठीक है, सात दूनी सात सत्ते उनचास, सॉरी सात सत्ते उनचास, हासिल लगे चार, सात तिया इक्कीस, इक्कीस और चार कितना हो गया पच्चीस, और माइनस कितना हो जाएगा यहाँ पर चौंतीस, गुणा में कितना लिखना है हमें यहाँ पे दो बटे पाँच। अब क्या करेंगे, पाँच सौ उनसठ में से चौंतीस घटा देंगे, नौ में से चार जाएंगे पाँच बचेंगे, पाँच में से तीन जाएंगे दो बचेंगे, और ये दो आगे है ही, गुणा कितना दो बटे पाँच, इसको सॉल्व कर लेंगे, पाँच चौक बीस, पाँच पंचे पच्चीस, पैंतालीस बार जाएगा। अब पैंतालीस की और कितने की मल्टीप्लाई होगी दो की, पैंतालीस की और दो की मल्टीप्लाई होगी तो कितना आएगा नब्बे आ जाएगा। यहाँ पर आंसर हमारा आने वाला है दोस्तों नब्बे, तो इसका करेक्ट आंसर कितना होगा नब्बे। तो जो बीएचयू का एग्जाम होने वाला है दोस्तों, बीएचयू का एंट्रेंस होने वाला है इलेवेंथ क्लास के लिए, उसके हिसाब से काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है ये। अगर आप इलेवेंथ क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं, यहाँ पर पचास नंबर की मैथमेटिक्स आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं इसी तरीके का एक और। किसी वस्तु की 10% तथा 10% की क्रम क्रमवार दो वृद्धियों से किसी एकमात्र मूल्य की समतुल्य होगी। यानी कि हम 10% और 10% करके दो बार में वृद्धि करते हैं, पहले 10% बढ़ाते हैं फिर से उसमें 10% बढ़ा देते हैं। तो इस प्रकार अगर कुल जो वृद्धि होगी वो किस प्रकार होने वाली है, तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने का मैं आपको एकमात्र फॉर्मूला बता रहा हूँ। दो वृद्धि दे रखी होगी तो उसका जो फॉर्मूला होगा वो आप इस टाइप से लगाओगे इस तरीके से, ठीक है। एक्स मतलब मान लेंगे पहली वृद्धि है, वाई मतलब दूसरी वृद्धि। ऐसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पर पहली दस परसेंट है और दूसरी भी कितनी है दस परसेंट है, प्लस यहाँ पर लिखेंगे हम दस गुणे दस बटे कितना आ जाएगा दोस्तों नीचे सौ हो जाएगा। अब इस दस दस से कितनी बार कट जाएगा एक बार, दस और दस ये जुड़ करके कितना हो गया बीस हो गया, प्लस इससे इसको जो काटा हमने एक बार काटा ये, तो 20 और एक कितना हो गया, ये 21 हो गया। इस तरीके से अगर हम 10-10 परसेंट की दो लगातार वृद्धि करते हैं तो उसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 21 परसेंट। ये भी काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों। तो आज के जो क्वेश्चंस का कलेक्शन लिया है मैंने, ऐसा नहीं है कि केवल एक ही तरीके के हैं, मैंने यहाँ पर प्रतिशत के रिलेटेड क्वेश्चन लिए हैं जो काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट है हर एक एग्जाम के लिए। आप किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी के प्री की तैयारी कर रहे हो, या फिर दोस्तों यूपीपी की तैयारी कर रहे हो, आप किसी भी लेवल की तैयारी कर रहे हैं, ये मैथ के क्वेश्चन सभी के लिए काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिएगा, किसी वस्तु के मूल्य में पहले 10 प्रतिशत की वृद्धि हुई तथा इसके उपरांत फिर 20 परसेंट की वृद्धि की गई। यदि अंतिम बढ़ा हुआ मूल्य 33 हो तो प्रारंभिक मूल्य कितना था ये बताना है, अंतिम मूल्य। तो यहाँ पर सीधी सीधी बात है, बहुत सिंपल सी चीज़ है दोस्तों, अगर इसको आप समझोगे। अंतिम बढ़ा हुआ मूल्य, लास्ट मूल्य तैंतीस रुपये बता रहा है। अब देखिएगा दस परसेंट पहले बढ़ाया, फिर बीस परसेंट बढ़ा दिया, फिर प्लस करके हमने इन दोनों का एक साथ हमने फॉर्मूला लगा दिया कि जो दो वृद्धि एक साथ होती है उसको किस तरीके से हम करेंगे। नीचे आएगा सौ, पहली परसेंटेज वृद्धि, दूसरी परसेंटेज वृद्धि प्लस दोनों की गुणा बटे में सौ। इससे एक जीरो से ये जीरो कट जाएगा, इससे ये वाला कट जाएगा। दस और बीस जुड़ करके हो जाता है यहाँ पर तीस, प्लस यहाँ कितना हो गया ये दो, तो टोटल आ गया जुड़ करके दोस्तों बत्तीस, यानी कि उनकी जो परसेंटेज होगी बत्तीस परसेंट मूल्य तो उसका पहले से ही बढ़ गया, ठीक। और हंड्रेड परसेंट पहले से था, यानी कि यहाँ पर जो अंतिम मूल्य होगा वो होगा एक सौ बत्तीस परसेंट। कितना होगा, एक सौ बत्तीस परसेंट होगा तैंतीस रुपए के बराबर। लेकिन आपको प्रारंभिक मूल्य बताना है, यानी कि हमें हंड्रेड परसेंट बताना है, तो जो हंड्रेड परसेंट होगा वो होगा तैंतीस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड अपॉन एक सौ बत्तीस। कितना होगा, एक सौ बत्तीस। इस तैंतीस से इस एक सौ बत्तीस को काटेंगे तो चार तिया बारह, हाँ कितनी बार जाएगा दोस्तों, चार बार। इस चार से सौ को काटेंगे तो कितनी बार जाएगा दोस्तों, पच्चीस बार। यानी कि जो उसके पास पहला ओरिजिनल मूल्य था उस वस्तु का, वो ओरिजिनल मूल्य पच्चीस रुपये था। कितने रुपये था ओरिजिनल मूल्य, पच्चीस रुपये था। इस सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे और ये सवाल भी काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट है किसी भी एग्जाम की दृष्टि से। मैंने कॉम्बिनेशन इतना बेस्ट लिया है दोस्तों कि यहाँ से बच के कोई क्वेश्चन जाएगा ही नहीं। अगर आप ये सवाल लगा ले रहे हो, मेरे करने से पहले इसका आंसर ला ले रहे हो, तो दोस्तों कमेंट्स जरूर कीजिएगा। और क्लास अगर अच्छी लगती है दोस्तों तब भी कमेंट्स कीजिएगा। क्लास में आपको मैथ्स का किस टाइप के टॉपिक्स पे मैथ के क्वेश्चन चाहिए वो भी लिखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। बीस प्रतिशत तथा पाँच प्रतिशत के दो क्रमवार बट्टे किस एकमात्र समतुल्य बट्टे के बराबर हैं, यानी कि ये दो अलग अलग बट्टे दे रखे हैं, इसमें ध्यान रखना। देखिए क्या दे रखा है, बट्टा। अगर बट्टे की बात आती है तो दोनों माइनस में लेंगे, यानी कि माइनस बीस प्लस करके यहाँ पर भी माइनस फाइव, और फिर प्लस इन दोनों की गुणा करेंगे तब भी माइनस में, माइनस के बीस और माइनस के फाइव, अपॉन कितना आएगा हंड्रेड। फॉर्मूला हमें वही रखना है, फॉर्मेट हमारा वही होना चाहिए, ठीक है। अब माइनस बीस और माइनस पाँच कितना हो जाता है, माइनस के पच्चीस हो जाएगा, प्लस माइनस बीस और माइनस फाइव की गुणा करेंगे, बीस पंचे कितना होता है सौ बटे सौ। इस सौ से इस सौ को काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, एक बार। ये आएगा आपका माइनस के पच्चीस और प्लस के एक, आया कितना लास्ट में आंसर, माइनस के चौबीस, क्योंकि पच्चीस में एक जोड़ेंगे, माइनस का पच्चीस है और ये प्लस का एक है, तो यहाँ पर चौबीस बचेगा और चौबीस आ रहा है माइनस का। इसलिए अगर हम बीस परसेंट और पाँच परसेंट के दो बट्टे लगाते हैं तो उनका जो क्रमवार बट्टा होगा वो होगा चौबीस प्रतिशत का डिस्काउंट या बट्टा, आप इसको कह सकते हो।
नेक्स्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> यदि किसी संख्या में 20% की वृद्धि की जाए तथा परिणाम में पुनः 20% की वृद्धि की जाए, दो बार लगातार वृद्धि कर रहे हैं हम 20-20% की, तब बताना है कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो पहले कितने प्रतिशत की वृद्धि कर दी दोस्तों, 20% की, फिर कितने की कर रहे हैं, 20% की, फिर क्या कर रहे हैं, दोनों ही वृद्धियों की आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे और उसके बटे में क्या लगा देंगे, शो कर देंगे। ये एक फॉर्मेट होता है इस सवाल को करने का, एक फॉर्मूला, शॉर्टकट, ट्रिक, कुछ भी कह सकते हो आप। बीस और बीस जुड़ करके हो जाएगा चालीस, प्लस दो की दो से गुणा हो जाएगी तो हो जाएगा चार, चालीस और चार को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चवालीस। तो उनकी कितना होगा दोस्तों टोटल वृद्धि उनमें चवालीस परसेंट होगी। करेक्ट आंसर आपका सी वाला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> जोसेफ की आय में दस प्रतिशत की कमी कर दी गई, उसकी आय को पूर्व स्तर पर लाने हेतु नई आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी। इस टाइप के सवाल को करने का भी शॉर्टकट है फ्रेंड्स। देखिएगा, सबसे पहले आप हंड्रेड लिखेंगे और मल्टीप्लाई में जो परसेंटेज दे रखी है वो परसेंटेज लिखेंगे और बटे में क्या लिखेंगे देखिएगा यहाँ पर। अब करना है हमें वृद्धि और पहले क्या करी गई है कमी। अगर यहाँ पर कमी करी गई है तो आप नीचे हंड्रेड में वो वाली संख्या जोड़ देंगे, कितनी, सॉरी यहाँ पर कमी की गई है तो लास्ट में कितनी वृद्धि करी जाएगी ये बताना है। अगर इस टाइप से क्वेश्चन आपको मिलता है तो इस टाइप के क्वेश्चन में हम नीचे लगाते हैं माइनस, क्योंकि हमें वृद्धि करनी है तो हंड्रेड माइनस ऊपर वाला, यानी कि अगर दस परसेंट की कमी हो रही है तो नीचे भी आप क्या करोगे यहाँ पर माइनस कर देंगे। तो ऊपर हो जाता है एक सौ दस बटे इसको घटाओगे तो कितना आ जाएगा माय फ्रेंड्स, कितना आएगा देखिएगा नब्बे आ जाएगा। ऊपर इसकी गुणा करोगे, सॉरी एक सौ दस नहीं होगा, ऊपर गुणा करोगे तो सौ गुणा दस होगा। अब इस दस से ये नौ बार कट, मतलब जीरो बार कट जाएगा या नौ बार कह सकते हो, तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा सौ बटे नौ प्रतिशत। सौ बटे नौ प्रतिशत वी दे रखा है, कहीं कहीं ये दे रखा होगा ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट भी। तो ये तो क्वेश्चंस के आंसर देने का तरीका है, ये वाला तरीका ज़्यादातर मिलता है। यहाँ पर सौ बटे नौ दे रखा है, यानी कि आंसर आपका वी होने वाला है, करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे एक संख्या में छह सौ के पचहत्तर परसेंट का दो तिहाई घटाने पर प्राप्त संख्या तीन सौ बीस है। मूल संख्या ज्ञात कीजिए, हमें नहीं पता कि मूल संख्या क्या है। तो यहाँ पर देखिएगा छह सौ का सबसे पहले इस छह सौ का पचहत्तर परसेंट निकालोगे, यानी कि पचहत्तर बटे सौ, पचहत्तर परसेंट हो गया, का दो तिहाई, दो तिहाई मतलब दो बटे तीन। घटाने पर अगर किसी संख्या में से ये घटाते हैं तब हमें कितना प्राप्त हो जाता है तीन सौ बीस। तो यानी कि हमें अब ये वाली संख्या ज्ञात करनी है, तो इनडायरेक्टली करना क्या है, इस पूरी होल डिजिट को कैलकुलेट करके, इधर वाली पूरी की पूरी डिजिट को कैलकुलेट करके हमें ये जो आ रही है इसको पूरा कैलकुलेट करके इस वाले को और किधर प्लस कर देना, इधर प्लस कर देना और हमारा आंसर आ जाएगा। मतलब तीन सौ बीस प्लस, अब देखिएगा दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे, डन। इस तीन से ये कटेगा छः दो बार, बचा कितना देखिएगा दो दूनी चार गुणा पिछहत्तर, चार गुणा पिछहत्तर। अगर चार की और पिछहत्तर की आप मल्टीप्लाई करो तो दोस्तों कितना आएगा तीन सौ आ जाएगा। अब तीन सौ और तीन सौ बीस को छोड़ेंगे या जोड़ प्लस कर देंगे तो आएगा छः सौ बीस। इसका आंसर कितना आएगा दोस्तों छः सौ बीस। तो इस तरीके से जो इसका आंसर होने वाला है वो होने वाला है बी, छः सौ बीस इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फलों के मूल्य में तीस प्रतिशत की कमी करने पर उनकी बिक्री चालीस परसेंट अधिक हो जाती है, इसे विक्रय मूल्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये बताना है। कितने प्रतिशत का इफेक्ट होने वाला है। देखिएगा कमी कर रहे हैं तीस प्रतिशत यानी कि माइनस के तीस, और बिक्री 40% अधिक हो जाती है यानी कि प्लस के 40, और यहाँ प्लस लगाएंगे माइनस के 30 की और 40 की क्या कर देंगे आप मल्टीप्लाई और आप उनमें लगाएंगे 100। क्वेश्चंस का फॉर्मेट वही रहना है, उसी तरीके से हमें इसे सॉल्व करना है। दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे ऊपर। अगर आप 30 और 40 को देखेंगे तो यहाँ से 10 बचेगा, वो भी प्लस के, प्लस और माइनस हो जाएगा यहाँ माइनस और चार तिया कितना होता है 12, 12 माइनस के हैं 10 प्लस के हैं तो बचेगा यहाँ से माइनस के 2। अब माइनस के 2 कमी हो रहा है, माइनस के 2 का मतलब है कि ये कमी हो रही है, वृद्धि नहीं है, तो 2% की क्या होगी दोस्तों, कमी होने वाली है। इसका डी आंसर होगा। कौन सा आंसर होगा? डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चीनी के भाव में 40% वृद्धि होने पर किसी परिवार को चीनी की वार्षिक खपत कितने प्रतिशत कम करनी होगी जिससे वार्षिक खर्च ना बढ़े। इस टाइप के क्वेश्चंस को करने का दोस्तों काफ़ी आसान तरीका है। आप 100 लिखेंगे, ऊपर वो लिखेंगे जो परसेंटेज दे रखी है, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। अब जब वृद्धि हो रही है तो क्या करेंगे दोस्तों, नीचे कह रहा है कि कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी, तो नीचे 100 लिखेंगे और प्लस कर देंगे 40, तो ऊपर तो हो जाएगा 100 मल्टीप्लाई 40 और नीचे जोड़ेंगे तो बचेगा 140। इससे जीरो से जीरो कट जाएगा, दो से ही कटेगा दो बार और दो से ही कटेगा सात बार। इसको सोल्व करेंगे तो ऊपर हो जाएगा 200, नीचे आ जाएगा 7, यानी कि दो सौ बटे सात। दो सौ बटे सात को आप लिख सकते हो सात दूनी चौदह बचे छः हो गए साठ, सात नहीं तिरसठ नहीं सात चौक सात अट्ठे छप्पन पॉइंट फाइव के आसपास, ठीक है। तो इसका आंसर होगा अट्ठाईस पॉइंट फाइव लगभग में, या परसेंटेज में भी लिख सकते, इसको सही बटे में भी लिख सकते हो या दो सौ बटे सात भी कर सकते हो। तो आंसर इसका हो जाएगा बी, करेक्ट जो आंसर होगा वो बी ही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, नेक्स्ट और यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है ये। वीडियोस अच्छी लग रही है दोस्तों, वीडियोस को लाइक जरूर कीजिएगा और इस तरह की वीडियोस के लिए चैनल से जुड़ सकते हैं। और मैथ के किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। किसी वस्तु के भाव में 20% वृद्धि होने पर उस वस्तु की खपत में कितने प्रतिशत की आ, कमी की जाए कि खर्च ना बढ़े। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को करने का सीधा सीधा तरीका है, 100 लिखेंगे, मल्टीप्लाई में 20 लिखेंगे और बटे में क्या लिख देंगे, 100 लिखेंगे और प्लस, ठीक है, प्लस कितना कर देंगे, 20 कर देंगे। तो ऊपर हो जाएगा 100 मल्टीप्लाई बाई 20, नीचे हो जाएगा 120। कितना हो जाएगा दोस्तों, 120 हो जाएगा। 20 से 120 को काटेंगे तो 6 बार कटेगा, ये आ गया आपका 100 बटे छः। सौ बटे छः को अगर सोल्व करते हैं तो आ जाएगा आपका पचास बटे तीन, क्योंकि ये दो से कटेगा तीन बार और ये दो से कटेगा पचास बार। तो पचास बटे तीन भी लिख सकते हो इसको, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह सही दो बटे तीन भी लिख सकते हो। तो जिस टाइप के जिस फॉर्मेट में आपको आंसर दिया हो उसी फॉर्मेट में आप इसका आंसर लिख सकते हो। यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर है वो वी है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, मैथ की तैयारी के लिए चैनल से।